हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का Mishra ji technical YouTube channel में। दोस्तों आज है 12 दिसंबर और आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं 12 दिसंबर 2020 के करंट अफेयर के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में। पूरी वीडियो ध्यान से देखिएगा आप लोग। वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना है, शेयर भी कर देना अपने दोस्तों के पास। और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं अभी तक, तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे आने वाली वीडियोज़ का नोटिफिकेशन भी आपको मिलता रहे। और दोस्तों अभी कल ही मैंने आपको नए संसद भवन से संबंधित प्रश्नों की एक वीडियो दी हुई है, इस वीडियो को जरूर देखिएगा क्योंकि नया संसद भवन बन रहा है और इससे रिलेटेड क्वेश्चन डेफिनेटली एग्जाम में पूछे जाने वाले हैं। तो इस वीडियो को देखना मत भूलिएगा, चैनल पर जाइए या फिर एप्लीकेशन पर जाइए और वहाँ से वॉच कर लीजिए। चलिए बात करते हैं हम लास्ट डे के क्वेश्चन की। लास्ट डे का हमारा पहला क्वेश्चन था, क्लाइमेट चेंज परफॉर्मेंस इंडेक्स 2021 में कौन सा देश है पहले स्थान पर? तो दोस्तों पहले, दूसरे और तीसरे तीनों स्थान खाली हैं, तीनों पर कोई नहीं है, ठीक है। चौथे से शुरुआत हुई है तो इसमें करेक्ट ऑप्शन होगा कोई नहीं। अगला, फोर्ब्स की सबसे शक्तिशाली महिलाओं की लिस्ट में भारत की सबसे शक्तिशाली महिला कौन है? तो वो है निर्मला सीतारमण जी, जिनकी ओवरऑल रैंक है 41। चलिए बात कर लेते हैं हम लोग आज के दिन के पहले क्वेश्चन की। आज का पहला क्वेश्चन है, 11 दिसंबर को निम्न में से कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो दोस्तों 11 दिसंबर को प्रत्येक वर्ष अंतर्राष्ट्रीय पर्वत दिवस और यूनिसेफ दिवस मनाया जाता है। महत्वपूर्ण दिवस से रिलेटेड दोनों ही क्वेश्चंस को एक ही में मर्ज कर दिया गया है, इस वजह से आपको दोनों को जानना है, ठीक है। दोनों के बारे में हम लोग बात करेंगे एक एक करके। सबसे पहले बात करते हैं अंतर्राष्ट्रीय पर्वत दिवस की। तो दोस्तों पर्वतों के महत्व के बारे में जागरूकता फैलाने के लिए, लोगों को बताने के लिए कि इसके महत्व क्या-क्या हैं और इससे क्या-क्या फ़ायदे होते हैं, हमारे एनवायरनमेंट को कैसे जलवायु पर ये इम्पैक्ट डालते हैं, कैसे मौसम पर ये इम्पैक्ट डालते हैं, बारिश वगैरह पर क्या इनका इफेक्ट होता है, इन सभी चीज़ों के बारे में बताने के लिए अंतर्राष्ट्रीय पर्वत दिवस मनाया जाता है। इस बार की थीम रखी गई है माउंटेन्स बायोडाइवर्सिटी। क्या? माउंटेन्स बायोडाइवर्सिटी। अच्छा, पर्वत की बात हो ही रही है तो हम लोग दुनिया के जो टॉप 5 माउंटेन्स हैं उनके बारे में जान लेते हैं, जो सबसे ऊंचे पर्वत शिखर हैं, ठीक है। तो सबसे नंबर पर है माउंट एवरेस्ट, आप सभी को पता है दुनिया का सबसे ऊंचा चोटी है दुनिया की, 8,848.86 मीटर हो गई है इसकी हाइट। नई हाइट याद रखिएगा 8,848.86। अभी हाल ही में नेपाल और चाइना ने ये बताया है कि 0.86 मीटर की इसकी ऊंचाई बढ़ गई है। तो ये कहाँ पर है? नेपाल और चाइना में है ये, ठीक है। अच्छा, इसको सागर माथा के नाम से भी जाना जाता है और इसको चोमोलुंगमा के नाम से भी जाना जाता है। नेपाल में सागर माथा कहते हैं, ठीक है। के टू है इसके बाद दूसरे नंबर पर। के टू कहाँ पर है? के टू देखिए दोस्तों, अगर देखा जाए वैसे अखंड भारत की बात की जाए तो के टू भारत में ही है कहा जाएगा, लेकिन अब देखिए पीओके का हिस्सा, पीओके और इसके बाद सियाचिन का हिस्सा जो है, क्योंकि वो एक्चुअली में भारत के कब्जे में अभी है नहीं, तो उसी साइड में है ये भी के टू, के टू नाम का जो पर्वत शिखर है ये भी। तो ये पड़ता है एक्चुअली में पाकिस्तान और चाइना के कब्जे में। तो पाकिस्तान और चाइना में अभी करंट टाइम पर है, अभी इंडिया के कब्जे में नहीं है। इसके बाद तीसरे नंबर पर है कंचनजंगा। कंचनजंगा जो है दोस्तों ये है सिक्किम में, लेकिन अब चूंकि ये बॉर्डर पर है तो भारत और नेपाल दोनों ही देश इसके आधे आधे हिस्सेदार हैं। चलिए इसके बाद है लाहौत्से। लाहौत्से दोस्तों जो है ये नेपाल और चीन में है, ठीक है। लाहौत्से इसकी ऊंचाई है 8516 मीटर की। इसके बाद है माउंट मकालू। तो माउंट मकालू जो है दोस्तों 8485 मीटर की ऊंचाई वाला है ये पर्वत शिखर। क्लियर है बिल्कुल। तो ये हैं टॉप फाइव दुनिया की सबसे ऊंची पर्वत चोटियाँ। अब बात करते हैं यूनिसेफ दिवस की, क्योंकि 11 दिसंबर को ये भी मनाया जाता है। तो यूनिसेफ का दोस्तों सबसे पहले फुल फॉर्म जानिए, United Nation International Children's Emergency Fund. इसका हेडक्वार्टर है न्यूयॉर्क में और 11 दिसंबर ही 1946 को इसकी स्थापना हुई थी। इस वजह से 11 दिसंबर को यूनिसेफ दिवस मनाया जाता है। यूनिसेफ के वर्तमान में अध्यक्ष हैं हेनरिटा एच फोरे। नेक्स्ट बात करते हैं, अगला है हाल ही में प्रधानमंत्री ने किस उद्देश्य से पीएम वाणी योजना लॉन्च की। अब देखिए पीएम वाणी योजना जो है दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट योजना होने वाली है आपके किसी भी एग्जाम के लिए। आप अगर किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो इस योजना को ध्यान रखिएगा, पूरा हम लोग अच्छे से समझते हैं। पहले तो इसका फुल फॉर्म जानिए। इसका फुल फॉर्म होता है प्रधानमंत्री यानी प्राइम मिनिस्टर पीएम से वाईफाई एक्सेस नेटवर्क। तो इस योजना का लक्ष्य यही होगा दोस्तों कि गांव-गांव तक, जगह-जगह तक, सभी सार्वजनिक स्थलों तक फ्री में वायरलेस इंटरनेट पहुंचाया जा सके। तो इसी वजह से ये योजना लॉन्च की गई है। यानी ये योजना किसी भी व्यक्ति को आवासीय क्षेत्र में किराने की दुकान के मालिक से लेकर के चाय की दुकान के विक्रेता, चाहे जो भी होंगे, अगर वो सार्वजनिक स्थल पर अपना स्टोर रखते हैं तो फिर वो वाईफाई हॉटस्पॉट स्थापित कर सकते हैं और वाईफाई सर्विस प्रोवाइड कर सकते हैं। किसको? यूज़र्स को, पब्लिक को, आम जनता पे। आम भाषा में कहें, आसान भाषा में कहें तो सभी सार्वजनिक स्थलों पर फ्री वाईफाई इंटरनेट हॉटस्पॉट लगाए जाएंगे, लोग वहां से कनेक्ट करके यूज कर सकेंगे फ्री में इंटरनेट। अब देखिए ये कैसे होगा, ये दोस्तों तीन फेजेस में होगा, तीन स्टेप में। एक तो होगा इसमें पीडीओ, ठीक है, तीन पार्ट समझ लीजिए इसको। एक होगा पीडीओ, पीडीओ का मतलब होगा पब्लिक डाटा ऑफिस। इसके बाद होगा पीडीओए, ठीक है, पब्लिक डाटा ऑफिस एग्रीगेटर। और तीसरा नंबर होगा ऐप प्रोवाइडर का, तीसरा काम होगा ऐप प्रोवाइडर का। अब इन तीन स्टेप्स में, इन तीन पार्ट में डिवाइड करके लोगों तक इंटरनेट पहुंचाया जाएगा। कैसे? पीडीओ सबसे पहले समझते हैं। पीडीओ यानी पब्लिक डेटा ऑफिस जो होंगे ये रजिस्टर्ड यूजर के सर्टिफिकेशन के लिए होंगे, यानी उनको सर्टिफाइड करने के लिए होंगे पीडीओ। इसके बाद पीडीओए जो होगा पब्लिक डेटा ऑफिस एग्रीगेटर, ये पीडीओ की अथॉरिटी और अकाउंट से रिलेटेड वर्क्स की देखभाल करेंगे, यानी इनके ऊपर ये होंगे पीडीओए।
ओके, इसके बाद ऐप प्रोवाइडर। ऐप प्रोवाइडर का यहाँ पर काम सबसे ज़्यादा होने वाला है, क्योंकि ये यूजर्स को ऐप इंस्टॉल करवाएंगे। बेसिकली दोस्तों एक एप्लीकेशन इंस्टॉल करके रखना होगा अपने मोबाइल में। जैसे आप इंटरनेट यूज़ करते हो किसी रेलवे स्टेशन पर जा करके, तो आपको ओटीपी भेजना पड़ता है, ठीक है। एक लिंक पर क्लिक करके आपके मोबाइल में ओटीपी आता है, उसको आपको इंटर करना पड़ता है, तब चलता है। लेकिन यहाँ पर क्या होगा कि आपको एक मोबाइल एप्लीकेशन रखना होगा अपने मोबाइल में, तो उस एप्लीकेशन के ज़रिए आप यूज़ कर पाएंगे फ्री में वाईफाई किसी भी पब्लिक प्लेस पर जा करके। अब इसमें काम क्या होगा ऐप प्रोवाइडर का कि वो एप्लीकेशन इंस्टॉल करवाएगा, साथ ही साथ उस यूज़र को उसके एरिया में जहाँ पर वो रहता है वहाँ की इंफॉर्मेशन देगा कि कैसे वो एक्सेस कर सकता है वहाँ के इंटरनेट को। तो ये तीनों काम होंगे। अब इनकी निगरानी के लिए, इन सब की निगरानी के लिए जो सबसे बड़ा मालिक होगा वो होगा सेंट्रल रजिस्ट्री, ठीक है। तो इन सब की निगरानी सेंट्रल रजिस्ट्री के द्वारा की जाएगी। आई होप आपको ये योजना समझ में आ गई होगी। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। अगला, हाल ही में ईरान ने किस देश के साथ अपने पहले रेलवे लिंक का उद्घाटन किया? तो ईरान ने दोस्तों अभी हाल ही में अफगानिस्तान के साथ अपने पहले रेलवे लिंक का उद्घाटन किया है। तो डी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट होगा। एक्चुअली में दोस्तों ईरान और अफगानिस्तान के बीच में एक रेल प्रोजेक्ट चल रहा था, जिसके तहत ईरान और अफगानिस्तान के बीच में रेलवे लाइन बिछाई गई थी। ये प्रोजेक्ट था दोस्तों 75 मिलियन डॉलर का, 75 मिलियन डॉलर का 2007 से ही ये शुरू हुआ था ये प्रोजेक्ट। तो इसका मेन मकसद यही था जिससे ईरान और अफगानिस्तान के बीच में व्यापार शुरू हो सके, ट्रेड शुरू हो सके। चलिए चलते हैं वर्ल्ड मैप में, और वर्ल्ड मैप में चल करके हम लोग समझते हैं ईरान और अफगानिस्तान है कहाँ पर। तो वर्ल्ड मैप में देखिएगा दोस्तों, ये रहा हमारा प्यारा भारत, यहीं पर बगल में पाकिस्तान है, पाकिस्तान के बाद है अफगानिस्तान और जस्ट इसके बाद में है ईरान। ओके, तो ईरान और अफगानिस्तान के बीच में रेलवे लाइन बिछाई गई है और दोनों के बीच में अब ट्रेड बढ़ेगा। ईरान के बारे में अगर बात करें तो ईरान के प्रेसिडेंट हैं दोस्तों हसन रूहानी। यहाँ की राजधानी होती है तेहरान और यहाँ की करेंसी होती है रियाल। अच्छा, ईरान से रिलेटेड आपको क्वेश्चन तो पता ही होगा। अभी दोस्तों यहाँ के जो न्यूक्लियर बम बनाते थे साइंटिस्ट, एक चीफ न्यूक्लियर साइंटिस्ट थे मोहसिन फखरीजादे, उनकी हत्या कर दी गई। इनका कहना है इसराइल ने मारा, इसराइल ने कहा हमने नहीं मारा, ठीक है। इसके पहले कासिम सुलेमानी जो ईरान के चीफ कमांडर हुआ करते थे, उनकी हत्या कर दी थी। हालांकि उसमें तो अमेरिका ने साफ-साफ कह दिया कि हमने मारा है, ठीक है। तो ये दोनों ही नाम आपको याद रखना है। हालांकि ईरान इसमें बहुत ही स्मार्टली खेल गया। ईरान चाहता तो तुरंत रिएक्ट कर देता, और यही तो डोनाल्ड ट्रंप चाहते थे कि वो अभी बीस दिसंबर, बीस जनवरी तक रहेंगे, ठीक है, 20 जनवरी 2021 तक डोनाल्ड ट्रंप रहेंगे। तो वो चाहते थे कि ईरान रिएक्ट करे, अगर ईरान रिएक्ट करे तो वो फिर बड़ा एक्शन ले ले ईरान पर। और ईरान ये सोच रहा है कि सरकार चेंज हुई है, हो सकता है अमेरिका की जो नए प्रेसिडेंट आए हैं, क्योंकि इनकी विचारधारा अलग है, हो सकता है इनसे रिलेशन अच्छे बन जाए और इन पर जो पाबंदियां लगी हुई हैं ईरान पर वो ख़त्म कर दी जाए। तो यहाँ पर ईरान बहुत ही स्मार्टली काम कर रहा है। अच्छा, इंडिया भी कम नहीं है, इंडिया भी मौके पर चौका मार दिया। इंडिया ने भी अनाउंसमेंट कर दिया कि अब अमेरिका को ईरान से लगी पाबंदियां हटा देनी चाहिए ईरान और भारत के व्यापार पर, और प्लस वो ईरान से अपना जो तेल व्यापार वगैरह है वो फिर से शुरू करना चाह रहा है, क्योंकि अब तो सबको पता है ट्रंप साहब जाने ही वाले हैं। चलिए अफगानिस्तान ये देख लीजिए मैप में, यहाँ की राजधानी है काबुल, यहाँ के प्रेसिडेंट हैं अशरफ गनी, मुद्रा अफगानी, संसद का नाम होता है सोरा और यहाँ की राजभाषा है फारसी। सबसे बड़ा नगर है काबुल। क्लियर है? नेक्स्ट बात करते हैं। अगला, प्रधानमंत्री ने फिक्की की वार्षिक आम बैठक सम्मेलन के किस संस्करण का उद्घाटन किया? तो अभी हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी जी ने फिक्की की जो एनुअल बैठक होती है दोस्तों, एनुअल इसे हम लोग कह सकते हैं एजीएम, ठीक है, एजीएम जो होती है एनुअल जनरल मीटिंग, इसकी तिरानवेवीं इस बार की बैठक थी, यानी तिरानवेवां संस्करण था। अब दोस्तों बेसिकली ये फिक्की जब स्थापित हुआ था तब से लेकर के मनाया जाता है, तो इसको स्थापित हुए भी तिरानवे वर्ष हो गए हैं, 1927 को स्थापित हुआ था, ठीक है, 1927 को। तो साथ ही साथ ये फिक्की एनुअल एक्सपो का भी उद्घाटन किया गया है, तो इन्होंने ही किया है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने 12 दिसंबर को। ओके, फिक्की के बारे में जानते हैं। फिक्की का फुल फॉर्म होता है दोस्तों federation of Indian chambers of commerce and industry. New Delhi में इसका हेडक्वार्टर है और संगीता रेड्डी जी हैं वर्तमान में इसकी हेड। 1927 में हुई थी स्थापना। अच्छा, अभी कल ही मैंने आपको बताया था फिक्की ने फिक्की इंडिया स्पोर्ट्स अवार्ड की घोषणा की है और इस बार फिक्की इंडिया स्पोर्ट्स अवार्ड दिया गया बजरंग पुनिया को और एलावेनिल वालारिवान को। ये दोनों पॉइंट्स भी आपको याद रखने हैं। अगला, हाल ही में किसने लद्दाख साहित्य महोत्सव 2020 का उद्घाटन किया? तो अभी हाल ही में लद्दाख के लेफ्टिनेंट गवर्नर दोस्तों राधा किशन माथुर जी ने लद्दाख साहित्य महोत्सव 2020 का उद्घाटन किया। ये इस बार का दूसरा संस्करण था, यानी दूसरे वर्ष ये मनाया जा रहा था, ठीक है। तो 10 दिसंबर को ये शुरू हुआ है, 3 दिवसीय है, 3 दिनों तक चलेगा। लोक संगीत, सांस्कृतिक नृत्य वगैरह यहाँ पर होंगे। इसकी थीम भी रखी गई है। थीम है Ladakh at the cross roads. क्या है? Ladakh at the cross roads. Ladakh और जम्मू कश्मीर के बारे में अभी कल ही तो मैंने आपको बताया था। लद्दाख की राजधानी होती है लेह और यहाँ के पहले लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं राधा किशन माथुर जी। ओके, चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। अगला है 50 Asian celebrities in the world list 2020 में शीर्ष पर कौन है? तो टॉप पर हैं दोस्तों Sonu Sood, 50 Asian celebrities in the world list 2020 में। इस लिस्ट को जारी किया है यूके की एक है ईस्टर्न आई न्यूज़पेपर ने। किसने? ईस्टर्न आई न्यूज़पेपर, जो कि यूके की यूनाइटेड किंगडम का एक न्यूज़पेपर है, एजेंसी है, उसने ये रिपोर्ट जारी की है। और क्यों इनको टॉप पर रखा गया है ये आप सभी को पता है। रियल हीरो यही हैं, हज़ारों प्रवासियों को उनके घरों तक पहुंचाए थे कोविड नाइन्टीन के दौरान, लॉकडाउन के दौरान, ठीक है। इस वजह से इनको कई सारे अवार्ड्स मिले, जैसे यूएनडीपी ने, यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम ने इनको सोशल ह्यूमैनिटेरियन एक्शन अवार्ड दिया। इसके बाद दोस्तों इन्होंने एक बुक लिखी I am no मसीहा नाम से, तो ये बुक का नाम आपको याद रखना है, I am no मसीहा। इसके साथ ही पंजाब का राज्य आइकॉन इनको नियुक्त किया गया है सोनू सूद को, इसको भी आपको याद रखना चाहिए। एसर ने, एसर इंडिया ने और ओयो होटल्स ने अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया हुआ है इनको, ये चीज़ें भी आपको याद रखना चाहिए। नेक्स्ट बात करते हैं, हाल ही में जारी शहरी प्रशासन सूचकांक 2020 में शीर्ष पर कौन है? तो शीर्ष पर है दोस्तों ओडिशा।
शहरी शासन सूचकांक 2020 ने। ये रिपोर्ट दोस्तों जारी की है प्रजा फाउंडेशन ने। किसने? प्रजा फाउंडेशन ने। तो उड़ीसा है टॉप पर, टॉप फाइव में है दोस्तों। पहले पर उड़ीसा, सेकंड पर है महाराष्ट्र और थर्ड पर है छत्तीसगढ़, फोर्थ पर है केरला और फिफ्थ पर है मध्य प्रदेश। लास्ट में बात करें तो सबसे आखिरी नंबर है नागालैंड का, तो लास्ट वाला भी आपको याद रखना है। इसके बाद सेकंड लास्ट है झारखंड, फिर इसके बाद अरुणाचल प्रदेश, मेघालय, फिर मणिपुर वगैरह। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं, राष्ट्रीय दिव्यांग सशक्तिकरण केंद्र का उद्घाटन कहाँ किया गया? तो अभी हाल ही में दोस्तों हैदराबाद में किया गया है राष्ट्रीय दिव्यांग सशक्तिकरण केंद्र का उद्घाटन। तेलंगाना की राजधानी हैदराबाद में, हैदराबाद के हाकिमपट में सीआरपीएफ का ग्रुप सेंटर है। किसका? सीआरपीएफ का, सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स का ग्रुप सेंटर है और वहीं पर दोस्तों हाकिमपट में ही राष्ट्रीय दिव्यांग सशक्तिकरण केंद्र का उद्घाटन किया गया है। नाम से ही स्पष्ट है, जो दिव्यांग होंगे उनको सशक्त बनाने के लिए एक सेंटर ही खोला गया है। किसने किया उद्घाटन? उद्घाटन किया केंद्रीय गृह राज्य मंत्री जी किशन रेड्डी जी ने। अगला है, हाल ही में कहा कि प्रधानमंत्री लुडोविक ओरबान ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया? तो अभी हाल ही में दोस्तों रोमानिया के प्राइम मिनिस्टर लुडोविक ओरबान ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है। एक्चुअली में दोस्तों वहाँ पर जो संसदीय चुनाव हुए उसमें इनकी पार्टी चुनाव हार गई। संसद में चुनाव हुआ और इनकी पार्टी चुनाव हार गई, तो रोमानिया के प्राइम मिनिस्टर लुडोविक ओरबान को इस्तीफा देना पड़ा। ठीक है, रोमानिया के जो वर्तमान में प्रेसिडेंट हैं क्लास इहोनिस, कौन है? क्लास इहोनिस। तो क्लास इहोनिस ने दोस्तों वहाँ के रक्षा मंत्री जो थे निकोले इयोनेल स्यूका, इनको अंतरिम प्रधानमंत्री नियुक्त कर दिया है। तो अभी ये अंतरिम है, लेकिन जब दोबारा से चुनाव होगा तो फिर परमानेंट कोई नियुक्त किया जाएगा। ओके, चलिए अब रोमानिया को भी हम लोग वर्ल्ड मैप में देखते हैं। सबसे पहले ये रहा हमारा प्यारा भारत, यहाँ से हम लोग आएंगे यूरोपियन कॉन्टिनेंट में, तो यहीं पर आपको दिख जाएगा दोस्तों रोमानिया। इधर यूक्रेन है, ऑस्ट्रिया है, ग्रीस है, तुर्की है, इधर आपको रोमानिया दिख रहा है। ठीक है, रोमानिया। रोमानिया की राजधानी क्या होती है? इसकी राजधानी होती है बुचारेस्ट। बुचारेस्ट राजधानी हुई। यहाँ की करेंसी होती है रोमानियन लियू। क्या? रोमानियन लियू होती है यहाँ की करेंसी। और प्रेसिडेंट का नाम मैंने आपको बताया क्लास इहोनीस। अगला देखते हैं, वर्ष 2020 का युवा गणितज्ञ रामानुजन पुरस्कार किसने जीता? दोस्तों अभी हाल ही में 2020 का युवा गणितज्ञ रामानुजन पुरस्कार जीता है कैरोलिना आर्जो ने। किसने? कैरोलिना आर्जो ने। ये कौन है? ये दोस्तों ब्राजील की रियो डी जेनेरो में एक इंस्टीट्यूट है I M P A. तो I am P A का फुल फॉर्म होता है institute for pure and applied mathematics. Next बात करते हैं अगला, हाल ही में आई ओ सी ने किस प्रकार के डांस को ओलंपिक गेम्स का दर्जा दिया? तो अभी हाल ही में दोस्तों ब्रेक डांस को आई ओ सी ने, इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी ने ओलंपिक गेम्स का दर्जा दे दिया है ब्रेक डांस को। ओके, क्यों दिया है दर्जा? जिससे दोस्तों इस डांस परफॉर्मेंस के टाइम पर जो यूथ ऑडियंस है उसको अट्रैक्ट किया जा सके, युवाओं को अट्रैक्ट किया जा सके, जो युवा ऑडियंस है उनको अट्रैक्ट किया जा सके। जैसे कि आप लोग देखते हैं दोस्तों, जब क्रिकेट वर्ल्ड कप होता है, फीफा वर्ल्ड कप होता है या फिर कोई देश के बड़े टूर्नामेंट्स वगैरह होते हैं, तब फिर ऑडियंस की संख्या बहुत ज़्यादा रहती है, लोगों में इंटरेस्ट बहुत ज़्यादा रहता है। लेकिन ओलंपिक गेम्स वगैरह में उतना इंटरेस्ट नहीं रहता है लोगों का। तो ऐसे में ओलंपिक कमेटी भी चाह रही है धीरे धीरे युवाओं को भी अट्रैक्ट किया जा सके। तो आईओसी ने फैसला लिया है कि ब्रेक डांस को अब ओलंपिक गेम्स का दर्जा दिया जाएगा। आईओसी के बारे में बात करें इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी की, तो अट्ठारह सौ चौरानवे में दोस्तों इसकी हुई थी स्थापना। थॉमस बाख जी हैं वर्तमान में इसके अध्यक्ष। नेक्स्ट बात करते हैं, अगला है एनआईएफ द्वारा कमला देवी चट्टोपाध्याय पुस्तक पुरस्कार 2020 से किसे सम्मानित किया गया? तो इस बार दोस्तों अमित आहूजा को और जयराम रमेश को, इन दोनों को दोस्तों एनआईएफ कमला देवी चट्टोपाध्याय पुस्तक पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया है। एनआईएफ का मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है न्यू इंडिया फाउंडेशन। तो न्यू इंडिया फाउंडेशन के द्वारा दिया जाता है कमला देवी चट्टोपाध्याय पुस्तक पुरस्कार। इस बार इन दोनों को दिया गया है। क्यों दिया गया है? इनकी पुस्तकों के लिए दिया गया है। अमित आहूजा की पुस्तक है दोस्तों मोबिलाइजिंग द मार्जिनलाइज्ड। क्या है? मोबिलाइजिंग द मार्जिनलाइज्ड. और जयराम रमेश जी जो कि राज्यसभा के सांसद हैं, और इनकी पुस्तक का नाम है a chequered brilliance the many likes of V K Krishna Menon. तो इन दोनों को इन दोनों की पुस्तकों के लिए दिया गया कमला देवी चट्टोपाध्याय पुस्तक पुरस्कार 2020। क्लियर है बिल्कुल। तो ये तो थे दोस्तों हमारे आज के दिन के टॉप 12 क्वेश्चंस Current Affairs से। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। अच्छा दोस्तों, आप लोगों के लिए ऑडियो रिवीजन भी कराना स्टार्ट कर दिया हूं मैं। तो आप लोग एप्लीकेशन में जा कर के एमजेटी ऐप पर जा कर के नीचे ऑडियो रिवीजन सेक्शन में जाइएगा, सबसे नीचे जाइएगा, वहाँ पर ऑडियो रिवीजन सेक्शन मिलेगा। उसमें जा कर के आप लोग कल अभी अपलोड हुई है 1 से 3 दिसंबर तक की ऑडियो रिवीजन, उसको आप लोग सुन लीजिए। बैकग्राउंड में भी आप सुन सकते हैं, कोई भी काम करते रहो, व्हाट्सएप चैटिंग करते रहो, गेम खेलते रहो, तब भी आप बैकग्राउंड में लगा करके सुन सकते हैं ऑडियो और अपना रिवीजन कर सकते हैं Current Affairs का। तो आप लोग एमजेटी ऐप जरूर इंस्टॉल कीजिए। बात करते हैं क्वेश्चन ऑफ द डे की। पहला क्वेश्चन है, पुराने संसद भवन को किसने डिजाइन किया था? अगला क्वेश्चन है, भारत का तीसरा बड़ा सरकारी बैंक कौन सा है? दोनों ही क्वेश्चन है इंपॉर्टेंट। और जो नया संसद भवन बन रहा है इस पर तो मैंने अभी कल वीडियो भी दी हुई है, आप उस वीडियो को जरूर देखिए क्योंकि वहाँ से क्वेश्चन जरूर बनेंगे आपके एग्जाम में। तो चलिए दोस्तों, बस अब आप वीडियो देख लिए हो तो जाओ जल्दी से इसकी क्विज भी सॉल्व कर लो। क्विज मिलेगी आपको एमजेटी ऐप पर, वहीं पर आपकी इसकी पीडीएफ मिल जाएगी। पीडीएफ आपको टेलीग्राम ग्रुप में भी मिल जाएगी। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।